मधुसूदनगढ़ सहित आसपास के क्षेत्र में प्राइवेट क्लिनिक झोलाछाप डॉक्टरों के द्वारा गलत इलाज कर लोगों को मौत होने का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। ताज़ा मामला निकलकर सामने आया है मधुसूदनगढ़ तहसील क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले लक्ष्मणपुरा गांव का, जहां पर रहने वाले राधेश्याम अहिरवार ने बताया कि मेरी एक बेटी 3 साल की आशा नाम की थी। बच्ची को सर्दी जुकाम हो रहा था, इसलिए उकाबद में अखिलेश जोशी नाम के डॉक्टर को दिखाया और बच्ची को उसने गोली दी, लेकिन जैसे ही गोली बच्ची को दी, बच्ची की मौत हो गई। बच्ची को लेकर परिजन मधुसूदनगढ़ स्वास्थ्य केंद्र पहुंचे। यहां पर medical officer doctor Mukesh Sharma ने बच्ची को मृत घोषित कर दिया और बच्ची के शव को पोस्टमार्टम के बाद परिजनों के सुपुर्द कर दिया है। आपको बता दें कि मधुसूदनगढ़ सहित आसपास के क्षेत्र में कई बार इस तरह की घटनाएं निकलकर सामने आ चुकी हैं। शासन प्रशासन के द्वारा कोई भी पुख्ता कार्यवाही इन डॉक्टरों पर नहीं हो रही है, जिसके कारण इनके हौसले बुलंद हैं। आपको बता दें कि पहले भी मधुसूदनगढ़ में देवकृपा नाम की हॉस्पिटल पर भी पुलिस में भील समाज के लोगों के द्वारा शिकायत की गई थी। देवकृपा हॉस्पिटल के डॉक्टरों पर गलत इलाज करने के आरोप महिला के परिजनों ने लगाए थे, जहां पर महिला के परिजनों ने बताया था कि हॉस्पिटल के डॉक्टरों के द्वारा महिला का इलाज किया गया, इसके बाद महिला की मौत हो गई। इसी क्रम में पूर्व में medical officer doctor Mukesh Sharma के द्वारा हॉस्पिटल का निरीक्षण किया गया था, तो वहां पर मरीज मिले थे लेकिन डॉक्टर कोई नहीं था। जिसके बाद मुकेश शर्मा ने मीडिया को बताया था कि देवकृपा हॉस्पिटल के फर्जी दस्तावेज हैं। इसके बाद हॉस्पिटल को सील कर दिया गया। लेकिन आपको बता दें कि प्राइवेट क्लिनिक वाले झोलाछाप डॉक्टरों के द्वारा एक मोटी रकम ब्लॉक के जिले के वरिष्ठ अधिकारियों को भेजी जाती है और यही कारण है कि उन पर कार्यवाही नहीं होती। झोलाछाप डॉक्टर, प्राइवेट क्लिनिक चलाने वाले डॉक्टर मधुसूदनगढ़ के साथ क्षेत्र के लोगों की जिंदगी से खिलवाड़ कर रहे हैं। ऐसे में देखना होगा कि इस मामले में पुलिस प्रशासन के द्वारा क्या कुछ कार्रवाई की जाती है या फिर कागजी कार्रवाई कर मामले को रफा दफा कर दिया जाता है। आने वाले दिनों में ये देखने को मिलेगा। फिलहाल राधेश्याम अहिरवार की एक 3 साल की बेटी थी जिसकी इलाज के कारण मौत हो गई।
हम्म।
क्या हुआ भाई आपकी बच्ची को?
कहीं नहीं हो ये इलाज करवा इसी में बाटल तोड़वा।
हाँ।
हम्म।
तो मेरे बाटल तोड़वा ली जब मुड़ी कान जमीन की बच्ची सर जुकाम हो रही गोली ले ले अपन।
हम्म।
तो बिना गोली दही डबल बारी दे दे।
तो एक बार खिलाई, इतने में बच्ची शांत ही हो गई।
कौन से डॉक्टर को बताया था?
अखिलेश।
कहाँ रहते हैं ये?
ओकावन में।
क्या नाम है डॉक्टर का?
अखिलेश।
क्या हो रहा था बच्ची को?
सर्दी जुकाम हो रही थी।
आपका क्या नाम है?
सुमन।
कहाँ की हो?
लक्ष्मणपुरा की।
ये बच्ची का क्या नाम है?
आयशा।
कितने साल की थी?
3 एक साल की हो।
तो इन्हें क्या ज़्यादा हैवी गोली दे दी क्या?
हाँ, ज़्यादा हेवी दे रही जब इतनी बची हुआ।
भैया आपका नाम?
मेरा राधेश्याम।
क्या हुआ आपकी बच्ची के साथ?
जो हुआ सर, मैंने टेबलेट लाई, बच्ची है, सर्दी जुकाम हो रही है, क्या मैं टेबलेट दे दी उनने, मेरा घर है खुबाई, मैंने 3 हिस्सा बताया उनने, 3 में से एक हिस्सा खुबा दिया, मतलब आधे घंटा बाद लड़की खत्म हो
किससे ली थी? कौन से डॉक्टर से ली थी?
गई। अखिलेश जोशी।
कहाँ के हैं?
उकावर।
क्या नाम बताया?
अखिलेश जोशी।
तो कितने साल की बच्ची है आपकी?
3 साल के सर।
क्या हो रहा था इसको?
सर्दी जुकाम हो गई।
कब से हो रही थी?
2 दिन नहीं, मतलब 1-2 दिन ही हो गई है।
क्या नाम है बच्ची का?
आई सर।
आपका नाम?
राधेश्याम।
कहाँ के हो?
लक्ष्मणपुरा।